अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्लास फोर्थ अपने English ग्रामर की बुक देखिए, English grammar and composition. इसमें अब लोग हम लोग हाफ ईयरली स्टार्ट करेंगे अपना। पी ए फर्स्ट कंप्लीट कर चुके हैं, पी ए फर्स्ट के एग्ज़ाम भी हो चुके हैं। हाफली देख लेते हैं अपना सभी लोग। देखिए हाफली में हम लोग को लेसन नंबर एट पढ़ना है एडजेक्टिव, लेसन नंबर नाइन पढ़ना है आर्टिकल्स, और हम लोग एक एसे का चैप्टर पढ़ेंगे, लेसन नंबर है ट्वेंटी फाइव एसे राइटिंग। ये थ्री चैप्टर्स हम लोग हाफ ईयरली में कर लेते हैं अपने। इसमें से lesson number eight adjective, lesson number nine article और lesson number twenty five essay writing, इन तीनों ही चैप्टर्स को हम लोग अपना एक ही पार्ट में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग स्टार्टिंग करेंगे लेसन नंबर एट से। लेसन नंबर एट है एडजेक्टिव, पेज नंबर सिक्सटीन। सभी लोग पेज नंबर सिक्सटीन निकाल लें। लेसन नंबर हम लोग एट पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर है page number sixteen, lesson number eight, lesson name है एडजेक्टिव, हिंदी में इसको हम कहते हैं विशेषण। पार्ट नंबर हम लोग का कौन सा हो जाएगा ये, पार्ट नंबर थ्री। ठीक है स्टूडेंट्स, पार्ट नंबर थ्री। एडजेक्टिव को हम हिंदी में कहते हैं विशेषण। अब हमें पढ़ना है कि एडजेक्टिव की क्या डेफिनेशन है, यानी कि हम एडजेक्टिव से क्या समझते हैं, यानी कि विशेषण जो है वो क्या है। एडजेक्टिव यानी विशेषण, an adjective is a word which qualifies a noun और प्रोनाउन। कह रहे हैं एक एडजेक्टिव जो है वो एक ऐसा वर्ड है जो क्वालिफाई करता है, यानी क्वालिटी बताता है किसकी, नाउन की यानी संज्ञा की, और प्रोनाउन की यानी कि सर्वनाम की, यानी कि इस्म और ज़मीर की जो खासियत बताता है उसको हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव। यानी कि नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताने वाला यानी कि खासियत बताने वाला क्या कहलाता है, एडजेक्टिव। यानी कि संज्ञा। और हिंदी में भी देख लेते हैं डेफिनेशन, जो शब्द नाउन अथवा प्रोनाउन की विशेषता प्रकट करता है एडजेक्टिव कहलाता है, उसे हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। अब काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव पढ़ लेते हैं एक बार। देखिए फर्स्ट है हमारा same page number, page number sixteen पर ही फर्स्ट है काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव, यानी कि विशेषण के प्रकार। काइंड्स मतलब प्रकार, ऑफ मतलब के, एडजेक्टिव मतलब विशेषण। एडजेक्टिव निम्नलिखित आठ प्रकार के होते हैं, यानी कि एडजेक्टिव जो हैं वो एट पार्ट्स हैं उनके। फर्स्ट है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी यानी कि गुणवाचक विशेषण। सेकंड है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी यानी कि परिमाणवाचक विशेषण। नेक्स्ट थर्ड है एडजेक्टिव ऑफ नंबर यानी कि संख्यावाचक विशेषण। नेक्स्ट फोर्थ है डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव।
ये हमें एडजेक्टिव पढ़ने हैं पेज नंबर 16 पर। नेक्स्ट हमारा सेवन पेज नंबर 17 पर एडजेक्टिव आते हैं और फिफ्थ है डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव यानी कि विभाग सूचक विशेषण। नेक्स्ट सिक्स्थ है इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव यानी कि प्रश्नवाचक विशेषण। सेवन है पॉजिटिव एडजेक्टिव यानी संबंधवाचक विशेषण। एट है प्रॉपर एडजेक्टिव यानी कि व्यक्तिवाचक विशेषण। ठीक है, ये हमें 8 टाइप्स के काइंड जो हैं एडजेक्टिव के वो पढ़ने हैं। तो एक स्टार्टिंग करते हैं हम लोग फर्स्ट से, पेज नंबर 16 पर ही जो गिवन है। फर्स्ट है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी यानी कि गुणवाचक विशेषण। इसकी डेफिनेशन है an adjective which shows some quality of a noun और pronoun is called adjective of quality. कह रहे हैं वो एडजेक्टिव जो नाउन की खासियत को बताएगा, नाउन या प्रोनाउन की खासियत को बताएगा, वो कहलाएगा एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। ठीक है, नेक्स्ट है, हिंदी में पढ़ लेते हैं, जो विशेषण किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण को प्रकट करता है गुणवाचक विशेषण कहलाता है। जैसे an old man has a long stick, तो ओल्ड यानी कि बूढ़ा, तो ये खासियत बता रहे हैं कि वो बूढ़े हैं या जवान हैं, नौजवान हैं या छोटे हैं, बच्चे हैं, जो भी है, अच्छा हो चाहे बुरा, क्वालिटी में उसकी खासियत जो है वो अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है फिर एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। अब हम एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी पढ़ते हैं यानी कि परिमाणवाचक विशेषण। An adjective of quantity describes the quantity of its noun और प्रोनाउन। जो नाउन और प्रोनाउन की क्वांटिटी यानी कि तादाद बताएगा वो हमारा क्या कहलाएगा, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। हिंदी में पढ़ लेते हैं, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी यानी कि किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम की मात्रा परिमाण को प्रकट करता है। जैसे is there any milk in the jug, any यानी कि कोई भी, तो क्वांटिटी बता रहा है ये। I have some money, मेरे पास कुछ पैसे हैं, तो कुछ हैं, कुछ क्या है इसमें, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी यानी कि तादाद बता रहा है वो, कि अमाउंट बता रहा है कि ये चीज़ हमारे पास किस अमाउंट में प्रेजेंट है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है, थर्ड है हमारा फिर एडजेक्टिव ऑफ नंबर यानी कि संख्यावाचक विशेषण। इसमें है adjective of number denotes cardinal और ordinal number of its noun और प्रोनाउन। कह रहे हैं एडजेक्टिव ऑफ नंबर जो है वो डिनोट करता है कार्डिनल नंबर यानी कि नंबर को। हिंदी में पढ़ लेते हैं हम, ये विशेषण किसी संज्ञा या सर्वनाम की संख्या यानी गणना या क्रम प्रकट करता है। जैसे ही हैज़ टेन रुपीज़, तो टेन क्या हो गया इसमें, एडजेक्टिव ऑफ नंबर, दस रुपये हैं। Rashmi got the first prize, कौन सा प्राइज मिला है रश्मि को, फर्स्ट, तो फर्स्ट क्या हो गया इसमें, adjective of number.
नेक्स्ट फोर्थ है डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव यानी कि संकेतवाचक विशेषण, जिसमें से a demonstrative adjective points to a noun और प्रोनाउन। कह रहे हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव जो है वो नाउन और प्रोनाउन को पॉइंट आउट करता है। पेज नंबर 16 पर यहाँ ये कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट हिंदी में देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन जो पेज नंबर 17 पर गिवन है। डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव किसी संज्ञा या सर्वनाम की ओर संकेत करता है, यानी कि इशारा करता है। जैसे दिस बुक इज हैवी, यानी कि ये या वो या उनका, मेरा, हमारा, ये सब क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। ठीक है, दिस बुक इज हैवी यानी कि ये बुक भारी है। हुज आर दोज बुक्स यानी कि ये बुक किनकी है, तो ये दिस और दोज क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। ठीक है, नेक्स्ट है fifth distributive adjective. Distributive adjective यानी कि विभाग सूचक विशेषण। अब वो क्या है? A distributive adjective is one that denotes its noun और प्रोनाउन सिंगली, यानी कि एक के लिए जो यूज किया जाए। जैसे कि ये हिंदी में देख लेते हैं डेफिनेशन। ये विशेषण किसी वर्ग की प्रत्येक संज्ञा या सर्वनाम को अलग-अलग प्रकट करता है। जैसे each pen cost ten rupees, यानी कि हर एक पेन की कीमत दस रुपये है। तो एक को वो प्रोनाउन कर, प्रो, प्रो, वो कर रहा है, इशारा कर रहा है, नहीं एक, एक की तरफ। You can take either pen, कह रहे हैं you can take either pen, तुम पेन ले सकते हो। तो ये क्या है? एक की तरफ इशारा कर रहा है, यानी कि एक के लिए जो चीज़ कही जाएगी अलग-अलग वो क्या कहलाएगा? डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव, यानी कि विभाग सूचक विशेषण। नेक्स्ट सिक्स्थ है इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव। इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव यानी कि प्रश्नवाचक विशेषण। इसमें क्या होता है देख लेते हैं। इसमें है देखिए, an interrogative adjective ask a question. कह रहे हैं इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव में क्या होता है? क्वेश्चन आस्क किया जाता है, यानी कि सवाल पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, हिंदी में देख लेते हैं। इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव प्रश्न पूछने का कार्य करता है, यानी कि इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव जो है वो क्वेश्चन पूछने का काम करता है। जैसे हुज पेन इज दिस, यानी कि ये किसका पेन है, तो whose. Which class do you read in, यानी कि तुम किस क्लास में रीड पढ़ रहे हो। विच क्वेश्चन करने वाला क्वेश्चन वर्ड जो है वो हमारा क्या कहलाता है? इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है seven possessive adjective. Possessive adjective यानी कि संबंधवाचक विशेषण। जैसे कि a possessive adjective denotes position of its noun, ये नाउन की पोजीशन पोजीशन बताते हैं। जैसे पजेसिव एडजेक्टिव प्रयुक्त संज्ञा के साथ संबंध की ओर संकेत करता है। जैसे वेयर इज योर बुक, यानी कि तुम्हारा, मेरा, आपका, हमारा, ये सब क्या है? पजेसिव एडजेक्टिव है।
तो योर क्या हो गया? पॉजिटिव एडजेक्टिव। नेक्स्ट है my pen is in my hand, यानी कि मेरा कलम मेरे हाथ में है, तो माई क्या हो गया इसमें? Possessive adjective. नेक्स्ट है एट प्रॉपर एडजेक्टिव, यानी कि व्यक्तिवाचक विशेषण। प्रॉपर एडजेक्टिव में क्या हो जाएगा? A proper adjective is formed from proper noun. कह रहे हैं प्रॉपर एडजेक्टिव जो है वो फॉर्म्ड होता है प्रॉपर नाउन से। प्रॉपर एडजेक्टिव यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा से बनता है। जैसे Indian soldiers are brave, I like Japanese book, यानी कि प्रॉपर जो नाउन है उसको जो फॉर्म करे वो क्या कहलाता है? प्रॉपर एडजेक्टिव। ये मैंने आप लोग को एट काइंड्स बता दिए हैं एडजेक्टिव के। नेक्स्ट आते हैं same page number, page number seventeen पर ही डिग्री ऑफ एडजेक्टिव। वो कौन कौन सी हैं? फर्स्ट है हमारी पॉजिटिव डिग्री यानी कि मूल अवस्था, सेकंड है हमारी कंपैरेटिव डिग्री यानी कि तुलनात्मक अवस्था, थर्ड है हमारी सुपरलेटिव डिग्री यानी कि उत्तमावस्था, उत्तम, उत्तमावस्था। ठीक है, ये हमारी तीन डिग्रीज होती हैं। पॉजिटिव डिग्री क्या है? एडजेक्टिव के इन रूप से नाउन अथवा प्रोनाउन की विशेषता प्रकट की जाती है, परंतु किसी नाउन अथवा प्रोनाउन से तुलना नहीं की जाती, यानी किसी के किसी को कंपेयर नहीं किया जाएगा, वो हमारा कहलाएगा पॉजिटिव डिग्री यानी कि मूल अवस्था। पॉजिटिव मीन्स मूल्य, मूल, डिग्री मीन्स अवस्था। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है क्लास फोर्थ फर्स्ट है Rashmi is a wise girl. तो रश्मि कैसी लड़की है? वाइज है। शी इज टॉल गर्ल, वो कैसी है? टॉल है। तो वाइज और टॉल क्या बता रहा है यहाँ पर? पॉजिटिव डिग्री। अब इसी को अगर हम कंपैरेटिव में चेंज करेंगे तो कंपैरेटिव डिग्री को हम हिंदी में कहते हैं तुलना, तुलनात्मक अवस्था। यानी कि कंपैरेटिव मतलब तुलनात्मक और डिग्री मतलब अवस्था। एडजेक्टिव के इस रूप से दो नाउन अथवा प्रोनाउन में तुलना की जाती है। कह रहे हैं एडजेक्टिव यानी कि दो चीज़ों को आपस में कंपेयर किया जाता है, वो हमारा किस में आता है? कंपैरेटिव डिग्री में। कंपेयर से ही क्लियर हो रहा है कंपैरेटिव डिग्री। इसमें फर्स्ट है Rashmi is wiser than Mona. तो वाइजर क्या है? देखिए वाइज का वाइजर, तो दो रश्मि और मोना को कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पर इसलिए क्या हो जाएगा? वाइजर। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सेकंड है she is taller than her, यानी कि ये इससे लंबी है, यहाँ कंपैरिजन नहीं था तो टॉलर कंपेयर जब करेंगे हम तो सेकंड डिग्री का यूज करेंगे। वाइज का क्या हो जाएगा? वाइजर, और टॉल का टॉलर। ठीक है students, next same page number, page number seventeen पर ही थर्ड गिवन है सुपरलेटिव डिग्री, यानी कि हिंदी में कहते हैं उत्तम अवस्था। एडजेक्टिव के इन रूप से दो से अधिक नाउन या प्रोनाउन में तुलना की जाती है और सर्वोत्तम नाउन या प्रोनाउन की ओर संकेत किया जाता है। जैसे Rashmi is the wisest girl in her class, यानी कि नाउन की तरफ यहाँ पर इशारा किया जा रहा है। रश्मि जो है वो वाइजेस्ट गर्ल है किसमें? क्लास में। तो रश्मि जो है वो कैसी है? वाइजेस्ट है। तो सुपरलेटिव में ई एस टी लग जाता है, कंपैरेटिव में ई आर और पॉजिटिव में सिंपल नॉर्मल वर्ड रहता है। ठीक है, मॉडरेट। नेक्स्ट सेकंड है she is the tallest of all her sisters.
यानी कि सबसे सब में ही वो लंबी है, तो एक से कंपेयर नहीं किया गया, सबसे ही किया गया, तो ये हमारा क्या हो गया, सुपरलेटिव डिग्री। पेज नंबर 17 पर ये मैंने डिग्री ऑफ एडजेक्टिव्स आप लोगों को पढ़ा दिए हैं। नेक्स्ट आ जाइए अब पेज नंबर 18। देखिए नेक्स्ट है पेज नंबर 18। यहाँ पर कुछ आपको फॉर्मेशन ऑफ कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्रीज के फॉर्मेशन गिवन है, यानी कि हम कैसे फॉर्म करते हैं सुपरलेटिव डिग्रीज में और कंपैरेटिव डिग्रीज में। फर्स्ट है सामान्यतः एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री में ई आर जोड़कर कंपैरेटिव डिग्री में ई एस टी और सुपरलेटिव डिग्री बन जाता है, यानी कि कंपैरेटिव डिग्री में ई आर और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए ई एस टी को हम ऐड करें तो हमारा पॉजिटिव डिग्री जो है वो कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में चेंज हो सकता है। जैसे कि मैं कुछ रीड कर देती हूँ, जैसे फर्स्ट है बोल्ड, तो कंपैरेटिव हो गया bolder boldest, clever cleverer cleverest, cold colder coldest, cool cooler coolest, dark darker darkest, dear dearer dearest, great greater greatest, high higher highest, near nearer nearest, small smaller smallest. ये कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट सेकंड है पॉजिटिव डिग्री का अंतिम अक्षर ई होने पर केवल आर और एस टी जोड़कर क्रमश को कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बन जाता है। कह रहे हैं कि कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें हम आर जोड़ते हैं कंपैरेटिव बनाने के लिए और एस टी जोड़ते हैं हम सुपरलेटिव बनाने के लिए। जैसे कि एबिल का क्या हो गया, abler ablest, brave braver bravest, fine finer finest, large larger largest, noble nobler noblest, white whiter whitest, wise wiser wisest, blue bluer bluest. ठीक है, नेक्स्ट है फिर थर्ड है पॉजिटिव, एक सेकेंड अब क्लियर नजर आ रहा होगा, पॉजिटिव डिग्री का अंतिम अक्षर वाई और वाई से पहले कोई कॉन्सोनेंट होने पर वाई को आई में बदलकर ई आर और ई एस टी जोड़ते हैं। कह रहे हैं पॉजिटिव डिग्री का अंतिम जो अक्षर हो अगर उसमें वाई है और वाई से पहले अगर कॉन्सोनेंट है तो वाई को आई में बदल देंगे और हम ई आर और ई एस टी जोड़ देंगे कंपैरेटिव और सुपरलेटिव बनाने के लिए। जैसे कि इजी, वाई से पहले क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो हम इस वाई को रिमूव करेंगे, आई लिखेंगे और कंपैरेटिव में हम ई आर लगा देंगे और सुपरलेटिव में हम ई एस टी लगा देंगे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, easy easier easiest, heavy heavier heaviest, happy happier happiest, busy busier busiest. कुछ चिल्ड्रंस नेक्स्ट है फोर्थ, इसको देख लेते हैं। कह रहे हैं वाई से पहले वॉवेल होने पर, अगर यहाँ तो वाई से पहले वॉवेल नहीं था, कॉन्सोनेंट था, और अगर वाई से पहले वॉवेल होने पर वाई को आई में नहीं बदलते, यानी कि वाई से पहले अगर वॉवेल होगा तो वाई को आई में नहीं बदलते, जैसे कि गे का गेयर गेस, ई आर और ई एस टी सिर्फ लग जाएगा अगर वॉवेल होगा वाई से पहले तो। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गया। नेक्स्ट है फोर, पॉजिटिव डिग्री का अंतिम अक्षर कॉन्सोनेंट और उससे पहले वॉवेल होने पर अंतिम अक्षर को डबल करके ई आर और ई एस टी जोड़ते हैं। यानी कि पॉजिटिव डिग्री कुछ ऐसी हैं जिनके अंतिम अक्षर कॉन्सोनेंट होंगे अगर, तो उनसे पहले वॉवेल होने पर और कॉन्सोनेंट से पहले अगर वॉवेल होगा तो हम क्या करेंगे, अक्षर, अंतिम अक्षर को डबल करके ई आर लगा देंगे और ई एस टी, जिससे हमारा कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री बन जाएगा। जैसे फर्स्ट है, सॉरी फोर्थ में फर्स्ट है बिग, तो वॉवेल कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट से पहले वॉवेल है, ठीक है, कॉन्सोनेंट हो और कॉन्सोनेंट से पहले वॉवेल हो तो उसमें हम क्या करेंगे, उस लास्ट वाले कॉन्सोनेंट को डबल कर देंगे और कंपैरेटिव बनाने के लिए ई आर ऐड कर देंगे और सुपरलेटिव बनाने के लिए ई एस टी। तो बिग का क्या हो जाएगा, big, bigger, biggest, fat, fatter, fattest, hot, hotter, hottest, sad, sadder, saddest, red, redder, reddest, thin, thinner, thinnest. ये कंप्लीट हो गया। Next same page number, page number 18 पर ही नेक्स्ट 5 पॉइंट है। कुछ एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए मोर तथा सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए मोस्ट का प्रयोग पॉजिटिव से पहले करते हैं। यानी कि कुछ एडजेक्टिव ऐसे होते हैं जिनको कंपैरेटिव में करने के लिए मोर का यूज़ करते हैं और सुपरलेटिव में करने के लिए मोस्ट का यूज़ करते हैं, और ये हम पॉजिटिव डिग्री से पहले पहले यूज़ करेंगे। देखिए पेज नंबर 18 पर ये हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर 19 पर, देखिए जैसे कि है एग्जाम्पल ब्यूटीफुल, तो ब्यूटीफुल क्या है हमारा, पॉजिटिव डिग्री है, तो पॉजिटिव डिग्री से पहले हमें कंपैरेटिव करने के लिए मोर और सुपरलेटिव करने के लिए मोस्ट। तो ब्यूटीफुल की सुपर कंपैरेटिव डिग्री क्या हो गई, मोर ब्यूटीफुल, और कंपैरेटिव डिग्री मोस्ट ब्यूटीफुल। इसी तरह से सेम डिफिकल्ट का more difficult, most difficult. Important में है more important, most important, useful, more useful, most useful. ठीक है चिल्ड्रंस, यहाँ पर हमारा स्टूडेंट्स ये कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट सिक्स पॉइंट है same page number, page number 19 पर ही सिक्स है कुछ एडजेक्टिव, ठीक है, यानी कि कुछ एडजेक्टिव की कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री निश्चित है, यानी कि कुछ ऐसे एडजेक्टिव हैं जिनकी कंपैरेटिव डिग्रीज और सुपरलेटिव डिग्रीज जो हैं वो सेम रहती हैं, मतलब निश्चित मतलब कि बिल्कुल अलग हैं, जो एक दूसरे से बहुत ही अलग हैं। अब वो कौन-कौन सी डिग्रीज हैं, हम सबसे पहले उन्हें रीड करेंगे। जैसे कि फर्स्ट है बैड का क्या है, बैड, और इल का वर्स और वर्स्ट। नेक्स्ट गुड वेल का बेटर बेस्ट। नेक्स्ट इसी तरह से लेट का लेटर लेटर और latest last, little less least, much many का मोर मोस्ट, फार का फार्दर फर्दर और farthest furthest, for former foremost first, out का आउटर अटर अटरमोस्ट अटरमोस्ट और अटमोस्ट, अप का है अपर और अपर मोस्ट और अपमोस्ट। ये कुछ ऐसी डिग्रीज हैं, एडजेक्टिव हैं, जिनकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्रीज जो है वो बिल्कुल निश्चित यानी कि अलग होती हैं। ये हमारे होगा यहाँ पर एक्सप्लेनेशन। देन एक्सरसाइज देख लेते हैं हम। Same page number, page number 19 पर ही गिवन है। क्वेश्चन नंबर ए है इसमें fill in the blanks with suitable adjective from brackets, यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स हमें फिल करनी है, जिसमें फर्स्ट है एडजेक्टिव जो इसके अकॉर्डिंगली ठीक है उसको हमें यहाँ पर फिल करना है। इसमें कंपैरेटिव डिग्रीज भी हैं, पॉजिटिव डिग्रीज भी हैं और सुपरलेटिव डिग्रीज भी हैं, ठीक है। फर्स्ट है she is my dash sister, तो ये मेरी सिस्टर है, एल्डर या फिर ओल्डर, तो ओल्डर नहीं आएगा, एल्डर आएगा। She is my elder sister, यानी कि ये मेरी बड़ी बहन है। नेक्स्ट सेकंड है he is senior dash you in age. देखिए दोनों चीज़ों को कंपेयर किया जा रहा है तो हम क्या यूज़ करेंगे, देन, तो ये हो जाएगा he is senior than you in age, यानी कि ये तुमसे सीनियर हैं, किसमें, एज में, यानी कि उम्र में। नेक्स्ट थर्ड है you came dash then I, later और लेटर में कौन सा आ जाएगा हमारा, ये वाला लेटर, तो हो जाएगा third you came later than I, यानी कि तुम मेरे बाद आना, आए थे या आना। I came, I came, I have dash work to do, many या फिर मच, तो ये हो जाएगा I came many work to do, यानी कि मैंने बहुत से काम किए हैं। नेक्स्ट फाइव है, फाइव देखते हैं लास्ट। नेक्स्ट है what is the dash news, यानी कि what is the last news या फिर लेटेस्ट न्यूज़, तो क्या आ जाएगा what is the latest news, यानी कि क्या लेटेस्ट न्यूज़ है। लास्ट मतलब गुजर चुकी, अगर लास्ट हम लिखेंगे तो यहाँ पर इज की जगह वॉज हो जाएगा, ठीक है। What was the last news, यहाँ पर इज है यानी कि काम चल रहा है, तो हम क्या यूज़ करेंगे, लेटेस्ट, यानी कि what is the latest news. और ये सब मैंने जो टिक किए हैं ये आप लोग को यहाँ पर स्टूडेंट्स फिल भी करने हैं, ठीक है। एल्डर, नेक्स्ट सेकंड में हो जाएगा देन, नेक्स्ट थर्ड में हो जाएगा लेटर, नेक्स्ट फोर्थ में आ जाएगा हमारा मैनी, नेक्स्ट फिफ्थ में हो जाएगा हमारा लेटेस्ट, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हमारा पेज नंबर नाइनटीन पर एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन टू है, यानी कि question number B, fill in the blanks with the correct degrees of comparison of adjectives given in the brackets. आप लोग को यहाँ पर सिर्फ एडजेक्टिव गिवन है, अब आप लोग को यहाँ पर फिल करना है कि पॉजिटिव डिग्री आएगी या कंपैरेटिव डिग्री आएगी या फिर सुपरलेटिव डिग्री आएगी। तो फर्स्ट है a fox is dash than a crow. देखिए दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं, तो जब कंपैरिजन होता है तो हम कंपैरेटिव डिग्री लगाते हैं, तो क्लीवर की कंपैरेटिव डिग्री क्या हो जाएगी, क्लीवरर। पेज नंबर 19 पर यहाँ पर गिवन है a fox is cleverer than a crow, यानी कि फॉक्स जो है वो क्रो से ज़्यादा क्लीवरर है, ज़्यादा नहीं मतलब क्लीवर है। नेक्स्ट है second, which is dash gold और सिल्वर। इसमें कॉस्टली है तो कॉस्टली का क्या हो जाएगा, which is dash gold और सिल्वर। दोनों चीज़ों को क्या कर रहे हैं यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हैं, तो क्या करेंगे हम कंपेयर करने के लिए कॉस्टली क्या वर्ड है उसके साथ मोर और मोस्ट यूज़ करना है, तो कंपैरिजन है यानी कि कंपैरेटिव डिग्री, और कंपैरेटिव डिग्री में हम प्रीफिक्स सॉरी पॉजिटिव डिग्री के साथ क्या लगाते हैं? मोर। तो ये हो जाएगा विच इज़ मोर कॉस्टली, यानी कि सबसे ज़्यादा कॉस्टली कौन सा है। थर्ड है prevention is dash than cure, यानी कि प्रिवेंशन जो है वो बेटर है किससे? क्योर से। गुड का मैंने क्या लगा दिया? थर्ड फॉर्म, गुड, बेस्ट और बेटर। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है इसमें फिर fourth, Ruby is the dash of the five sisters, यानी कि पांचों बहनों में रूबी जो है वो क्या है? सबसे ज़्यादा वाइज का क्या हो जाएगा? देखिए एक से कंपेयर, दो चीज़ों कंपेयर नहीं, ज़्यादा लोगों को कंपेयर कर रहे हैं तो हम ये हो जाएगा थर्ड फॉर्म, यानी कि सुपरलेटिव डिग्री, और सुपरलेटिव डिग्री वाइज की क्या होती है? वाइजेस्ट। तो ये हो जाएगा Ruby is the wisest of the five sisters. Next five है you are a very dash player, यानी कि तुम एक बहुत कैसे प्लेयर हो? गुड। गुड का यहाँ पर गुड ही रहेगा, you are a very good player, यानी कि तुम एक बहुत अच्छे प्लेयर हो। पेज नंबर 19 कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आ जाइए अब पेज नंबर है यहाँ पर 20। पेज नंबर 20 पर यहाँ लेसन नंबर 9 है आर्टिकल्स, यानी कि उपपद। आर्टिकल्स जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं हमारे, एक होता है इंडेफिनिट आर्टिकल्स और दूसरा होता है हमारा डेफिनेट आर्टिकल्स। इंडेफिनिट आर्टिकल्स में हमारे आते हैं ए और एन, और डेफिनेट आर्टिकल्स में हमारे आते हैं द। ए का यूज़ हम करते हैं अपना कॉन्सोनेंट से पहले और एन का यूज़ हम करते हैं अपना वॉवेल से पहले, और द का यूज़ हम करते हैं किसी खास चीज़ के लिए। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया है। इससे यहाँ रिलेटेड पेज नंबर 21 पर सिर्फ यही था, दोनों आर्टिकल्स बताने थे। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर 21 पर, यहाँ पर आप लोग को एक्सरसाइजेस गिवन हैं जिसमें टू क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो है ए, उसमें कह रहे हैं fill in the blanks with appropriate articles, यानी कि ए एन आर्टिकल्स कितने होते हैं? थ्री। फर्स्ट आता है हमारा ए और सेकंड आता है एन, नेक्स्ट थर्ड है हमारा द. ए और एन जो है वो आते हैं हमारे इंडेफिनेट और द जो है वो हमारा है डेफिनेट। टू टाइप्स के आर्टिकल्स होते हैं, इंडेफिनेट आर्टिकल और डेफिनेट आर्टिकल। इंडेफिनेट आर्टिकल्स में हमारे दो आते हैं ए और एन, और डेफिनेट आर्टिकल्स में हमारा एक आता है द। तो इसमें फर्स्ट है it is dash useful book. तो यहाँ पर मैंने जो यूज़ किया है, देखिए जो हमारी ब्लैंक है उस ब्लैंक के आगे जो नंबर है उसका फर्स्ट लेटर क्या है? वॉवेल है। वॉवेल के पहले मैंने क्या बताया है, वॉवेल जो होगा यानी कि वॉवेल कौन कौन से होते हैं हमारे, suppose A E I O comma U, ये स्टार्ट होंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पर एन, तो हो जाएगा it is an useful book, यानी कि ये एक कैसी किताब है, यूजफुल। तीनों के ए एन दा, तीनों के ही क्या मीनिंग है, एक। ठीक है, ये हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर टू, इसमें कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू में sorry dash lion is dash beast of prey, यानी कि लॉइन एक है तो मैंने ए, बीस्ट ऑफ प्रे के साथ हम क्या लगाएँगे? द। कोई ख़ास चीज़, जब हम कोई ख़ास चीज़ के लिए बात करेंगे तो हम लगाएँगे द। तो ये हो जाएगा a lion is the best of prey, sorry beast of prey. ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हो गया हमारा फोर है, she is dash honest girl. तो ऑनेस्ट एच है, लेकिन इसमें आवाज़ जो आ रही है वो ओ की आ रही है, वॉवेल की आ रही है, तो हम ये एच ना देखकर ये देखेंगे, ये हो जाएगा she is an honest girl, यानी कि ये एक ईमानदार लड़की है। पढ़ने पर देखिए, देखिए इसमें वैसे तो कॉन्सोनेंट है, she is a honest girl नहीं आएगा, इसमें क्या आएगा एन। क्यों? क्योंकि आवाज़ जो आ रही है, जो साउंड हमारी आ रही है वो वॉवेल की आ रही है। ऑनेस्ट नहीं पढ़ते हम इसको, क्या पढ़ते हैं? ऑनेस्ट। ओ की आवाज़ आ रही है, ओ क्या है हमारा वॉवेल, तो इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा एन। नेक्स्ट फिफ्थ है dash sun rises in the east. यहाँ पर क्या हो जाएगा? Dash sun rises in the east, तो वो क्या है? द। तो यहाँ सन खास चीज़ है भाई, सन एक है, खास है, ठीक है, यानी कि निश्चित है, तो ये क्या यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा? द। इसी तरह से फर्स्ट हमारा हो गया it is an useful book. ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सेकंड हो गया a lion is the beast of prey. Next third हो गया he is dash, sorry he is an university student. Next fourth हो गया she is an honest girl. Fifth the sun rises in the east, ये ईस्ट सॉरी, ये यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया। Next same page number, page number 21 पर ही नेक्स्ट गिवन है fill in the blanks with appropriate articles. यहाँ आपको ब्लैंक गिवन नहीं है, कहाँ आर्टिकल फिल करना है, खुद ही अपने अकॉर्डिंगली सेंटेंस के अकॉर्डिंग आपको देखना है कौन सा आर्टिकल हमारा यहाँ पर मिस है, उसको हमने लगाना है यानी कि फिल करना है। जिसमें फर्स्ट है he is best student of class, यानी कि ये सबसे अच्छे स्टूडेंट हैं कहाँ के, क्लास के। तो इसमें कहाँ पर आ जाएगा वॉवेल, बेस्ट से पहले, यानी कि ये हैं एक अच्छे, एक है स्टूडेंट, तो he is a best student of class. ठीक है, नेक्स्ट है सेकंड सन सेट्स इन वेस्ट, इसमें क्या मिसप्रिंट है यहाँ पर, सन सेट इन दी वेस्ट, तो मैंने यहाँ पर ए लगाया है, आ यानी कि आ पढ़ते हैं हम इसको, द यानी दी, दी पढ़ते हैं हम इसको। नेक्स्ट थर्ड है ऑलवेज स्पीक ट्रूथ, यानी कि हमेशा सच बोलो। इसका जो पूरा जो श्लोक है ये क्या है, ऑलवेज स्पीक दी ट्रूथ। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गया हमारा। नेक्स्ट है नेवर टेल लाई, इसमें यहाँ पर हमारा यहाँ पर, अ, आर्टिकल मिस है, क्या हो जाएगा, नेवर टेल अ लाई, यानी कि कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। ठीक है, नहीं बोलो। ये पेज नंबर ट्वेंटी, सॉरी ट्वेंटी वन पर लेसन नंबर 9 कंप्लीट हो गया। अब मैंने लास्ट आपको बताया था जो चैप्टर, वो था आपका एसे, एसे राइटिंग। तो ये हम लोग चेक कर लेते हैं अपना एसे कहाँ पर गिवन है। ऐसे देखिए मैं आप लोगों को 2 बताऊंगी, जिसमें से आप लोगों को 2 में से एक लर्न करना है। आपके एग्जाम में चॉइस आएगी, दोनों में से एक को अच्छे से लर्न करेंगे हम लोग इसलिए, ठीक है, इसलिए दोनों आप लोग को नहीं लर्न करने हैं, सिर्फ एक ऐसे लर्न करेंगे। देखिए यहाँ आ जाइए पेज नंबर 59, लेसन नंबर 25, ये भी हम लोग का क्या हो जाएगा, पार्ट नंबर 3। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर सभी लोग डेट शो करेंगे। ये क्या है? एसे राइटिंग। एसे का मतलब निबंध, राइटिंग मतलब लेखन। एसे राइटिंग यानी कि निबंध लेखन। देखिए एक है आपका इसमें इंडिपेंडेंस डे और दूसरा जो है आपका सेम पेज नंबर, पेज नंबर 59 पर ही चिल्ड्रंस डे। फर्स्ट जो है आपका वो क्या है? इंडिपेंडेंस डे स्टूडेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड जो है आपका वो क्या है? चिल्ड्रंस डे स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इन दोनों में से आपको कोई एक लर्न करना है, एटलीस्ट 10 लाइंस आप लोग को उसको लिखनी है अपने एग्जाम में, हाफ ईयरली यानी कि जो एसे होने वाले हैं आप लोग के, चलो उसमें सभी को इंडिपेंडेंस डे अगर आप लोग लर्न कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड 10 लाइंस लिखेंगे, और अगर आप लोग चिल्ड्रंस डे लर्न कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड आपको 10 लाइंस लिखनी है, ठीक है स्टूडेंट्स। इंडिपेंडेंस डे और चिल्ड्रंस डे, इन दोनों में से किसी एक के बारे में आप लोग को ऐसे याद करना है। कितनी, कितनी लाइंस बताई हैं मैंने? 10 लाइंस। इन 10 लाइंस को सभी को एग्जाम के लिए अपना प्रिपेयर करना है, और ये भी हम लोग का पार्ट नंबर 3 में हो गया, ठीक है। तो हाफिली का जो हमारा सिलेबस था वो मैंने एक ही पार्ट में कंप्लीट कर दिया है, ज़्यादा नहीं है। Lesson number nine, sorry eight adjective, lesson number 9 article. देखिए लेसन नंबर 8 एडजेक्टिव जो पेज नंबर 16 से स्टार्टिंग था, देन लेसन नंबर 9 आर्टिकल जो पेज नंबर 20 से स्टार्ट था, देन सेम कंटेंट्स में देखिए लेसन नंबर 25 एसे राइटिंग जो पेज नंबर 59 में था, ठीक है। ये मैंने 3 चैप्टर जो है वो आप लोग को एक पार्ट में कंप्लीट करा दिए हैं। तो ये सभी आप लोग का हाफ ईयरली का सिलेबस जो था वो क्लास फोर्थ कंप्लीट हो गया है। यहाँ तक सभी को अपना वर्क कंप्लीट करना है, ठीक है। Thank you.